आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question दिया गया है A coil of insulated copper wire is connected to a galvanometer What would happen if a bar magnet is withdrawn from the from side of the coil तो कहा गया है कि एक insulated copper wire का coil है जो कि galvanometer से connected है और कहा गया है कि अगर हम उस coil के side से एक bar magnet को ऐसे एक तरफ से दूसरी तरफ खिसका दे तो क्या effect होगा तो एक बार हम circuit को draw करके दिखते हैं पहले तो यह हो गया जो है coil हो गया यह अब क्या हुआ इसे हम connect कर देते हैं किस से galvanometer से connect कर देते है galvanometer कैसा होगा दिखने में galvanometer कुछ इसा होता है यहाँ पर arrow होता है और अगर circuit में अगर circuit में current है तो यह galvanometer क्या करेगा यह galvanometer deflection दिखाएगा यह arrow कुछ ऐसे deflection हो जाएगा तो देखते हैं क्या होगा तो पहली बात तो है यह क्या है यह कोईल ओफ इंसिलेटेट कॉपर वायर है और बार मेगनेट को हम क्या कर रहे हैं बार मेगनेट को हम लेट से इस डिरेक्शन से इस डिरेक्शन में ले रहा है तो हमें पता है कि जो बार मेंगेट होता है क्या होता है जो बार मेंगेट होता है वो एक मेंगेट है वो एक मेंगेट है जिसके करण क्या होगा इस मेंगेट क्या है एक मेंगेटिक फिल्ड होगा एक मेंगेटिक फि अगर तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो बार मेगनेट का मेगनेटिक फिल्ड स्ट्रेंग्थ है वो मेगनेट के सामने ज्यादा है और मेगनेट से दूर चले जाए यहाँ पर उसका स्ट्रेंग्थ कम है magnetic field का strength कम है तो जैसे ही bar magnet इस सीरे पर हो coil का तो क्या होगा यहाँ पर magnetic field ज्यादा होगा और यहाँ पर magnetic field इस end में magnetic field कम होगा अब जैसे ही bar magnet को हम इस तरफ लाएं तो दूसरी जगा पर magnetic field कम हो जाएगा तो यहाँ पर क्या हो रहा है इसके गारा यहाँ पर हो रहा है कि जो magnetic field है जो magnetic field है वो क्या कर रहा है वो vary कर रहा है with respect to the coin coil के respect में magnetic field जो है vary कर रहा है अब variation in magnetic field में magnetic field में अगर variation हो तो इससे क्या होता है इससे current induced होता है यानि कि जो coil है उसमें current induced हो जागा और जैसे coil में current induced होता है तो क्या होगा current induced होने से इस पूरे circuit में एक current आदाएगा इस पुरे circuit में current आदेगा अगर current आगया तो यह galvanometer जो है यह current को detect कड़का circuit में और क्या होगा galvanometer deflection दिखाएगा it will show deflection तो हमें जो चाहिए कि what would happen if a bar magnet is withdrawn from side the coil यह क्या होगा इसका अंसर वोगा deflection in galvanometer क्लासिक स्ट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह whatsapp कीजिए अपने डाउट्स 84444 पर